जोहार, Jan-Man Ki Baat में आपका स्वागत है। मैं हूं AnandKumar। दोस्तों, जामा विधायक sita soren के भाजपा में शामिल होने के साथ ही सोरेन परिवार का कलह सतह पर आ गया है। अब सोरेन परिवार में स्वर्गीय दुर्गा सोरेन के नाम पर सियासत शुरू हो गई है और देवरानी kalpana soren और जेठानी sita soren में जंग छिड़ गई है। सोशल मीडिया एक्स पर यह जंग वायरल हो गई है और इस जंग में sita soren की बेटियां भी कूद पड़ी हैं। 20 मार्च को sita soren भाजपा में शामिल हुई थी और सीता ने कहा था कि उनके पति स्वर्गीय दुर्गा सोरेन ने झारखंड और झारखंड मुक्ति मोर्चा के लिए त्याग और बलिदान दिया, लेकिन उनके निधन के बाद से ही उनका परिवार लगातार उपेक्षा का शिकार हो रहा है। इसके बाद 21 मार्च को kalpana soren ने दुर्गा सोरेन और hemant soren के संबंधों को लेकर ट्विटर, जो अब एक्स हो गया है, उस पर एक पोस्ट डाला, एक तस्वीर भी डाली hemant soren और दुर्गा सोरेन की, और उन्होंने बताया कि hemant soren तो राजनीति में आना ही नहीं चाहते थे, लेकिन अपने पिता और भाई के संघर्षों को आगे बढ़ाने के लिए उन्हें मजबूरी में राजनीति में कदम रखना पड़ा। hemant soren के एक्स अकाउंट से ट्वीट करते हुए kalpana soren ने कहा कि hemant soren के लिए दुर्गा सोरेन सिर्फ बड़े भाई नहीं बल्कि पितातुल्य अभिभावक के रूप में रहे। 2006 में जब वे शादी करके सोरेन परिवार में आईं, तब उन्होंने hemant soren का अपने बड़े भाई के प्रति आदर, समर्पण और दुर्गा सोरेन का हेमंत के प्रति प्यार देखा। kalpana soren लिखती हैं कि हेमंत तो राजनीति में आना ही नहीं चाहते थे, लेकिन दुर्गा सोरेन के निधन और shibu soren के स्वास्थ्य को देखते हुए उन्हें राजनीति में आना पड़ा। hemant soren ने राजनीति को नहीं बल्कि राजनीति ने उन्हें चुन लिया। जिन्होंने आर्किटेक्ट बनने की ठानी थी, उनके ऊपर शिबू और दुर्गा सोरेन की विरासत और संघर्ष को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी थी। उन्हीं के संघर्षों को आगे बढ़ाते और पूंजीपतियों, सामंतवादियों के खिलाफ लड़ते हुए आज हेमंत जेल चले गए। वे झुके नहीं, उन्होंने एक झारखंडी की तरह लड़ने का रास्ता चुना। वैसे भी हमारे आदिवासी समाज ने कभी पीठ दिखाकर समझौता कर आगे बढ़ना सीखा ही नहीं है। kalpana soren के इस ट्वीट के बाद देर शाम sita soren ने देवरानी पर सोशल मीडिया पर हमला बोल दिया। कहा कि दुर्गा सोरेन के नाम की दुहाई देकर घड़ियाली आंसू बहाने वाले लोग मुंह में उंगली नहीं डालें। अगर मैंने और मेरे बच्चों ने मुंह खोला तो भयावह सच्चाई उजागर होगी। इससे कितनों की राजनीतिक सत्ता सुख का सपना चूर चूर हो जाएगा। झारखंड की जनता उन पर थूकेगी जिन्होंने दुर्गा सोरेन और उनके लोगों को मिटाने की साजिश की। सीता ने कहा कि दुर्गा सोरेन के निधन के बाद से मेरे और मेरे बच्चों के जीवन में जो परिवर्तन आया वह किसी भयावह सपने से कम नहीं था। मुझे और मेरी बेटियों को न केवल उपेक्षित किया गया बल्कि हमें सामाजिक और राजनीतिक रूप से भी अलग थलग कर दिया गया।
sita soren ने कहा कि मेरे इस्तीफे के पीछे कोई राजनीतिक कारण नहीं है, यह मेरी और मेरी बेटियों की पीड़ा, उपेक्षा और हमारे साथ हुए अन्याय के खिलाफ एक आवाज़ है। sita soren ने झारखंड वासियों से आग्रह किया है कि उनके इस्तीफे को एक व्यक्तिगत संघर्ष के रूप में देखें, न कि किसी राजनीतिक चाल के रूप में। इधर kalpana soren के ट्वीट के बाद sita soren की दोनों बेटियों राजश्री और जयश्री ने अपनी चाची kalpana soren के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। kalpana soren के ट्वीट पर रिप्लाई करते हुए राजश्री ने लिखा कि मेरे पिता अपने लोगों के संरक्षक थे, उन्होंने हमेशा अन्याय के खिलाफ लड़ाई लड़ी, वह लोगों की आवाज़ थे, उन्होंने झारखंड मुक्ति मोर्चा को मजबूत बनाने में अपना खून पसीना बहाया। कृपया अपनी वास्तविकता छिपाने के लिए मेरे पिता के नाम का उपयोग न करें। दुर्गा सोरेन और sita soren की दूसरी बेटी जयश्री सोरेन ने भी अपने बहन के ट्वीट को रिट्वीट किया है। तो परिवार की लड़ाई जो दबी जुबान अब तक चल रही थी, अब वह लड़ाई खुले में आ गई है और अब ट्वीट दर ट्वीट एक दूसरे पर जो निशाना साधा जा रहा है वो अभी चुनाव आते आते और तीखा और तल्ख होता जाएगा और धीरे धीरे ये बातें कहाँ तक जाएंगी इसको भी देखना पड़ेगा। सोरेन परिवार बिखराव की राह पर चल पड़ा है और इसको लेकर तमाम तरह की चर्चाएं चल रही हैं। तो दोस्तों, देवरानी और जेठानी की ये जंग और भतीजियों और चाची के बीच जो सोशल मीडिया पर जो वॉर चल रहा है, यही करने के लिए sita soren को bharatiya janata party ने शामिल कराया है, क्योंकि अभी तक मामला एक तरफा था। kalpana soren सार्वजनिक मंचों से आग उगल रही थीं, आंसू बहा रही थीं, झारखंड की जनता की सहानुभूति लेने की कोशिश कर रही थीं, लेकिन अब इस जंग में उनके सामने sita soren आ गई हैं और जिस दुर्गा सोरेन के नाम पर अब राजनीति शुरू हो गई है, उनकी आत्मा भी यह देखकर कलपती होगी कि जिस झारखंड मुक्ति मोर्चा को उन्होंने बनाया संवारा अपने पिता के साथ, आज वो किस हाल में पहुंच गया है। इस हाल का जिम्मेदार कौन है, आप क्या सोचते हैं इस बारे में? प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक इजाज़त दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।